अब हम अगला जो मीडिया फील्ड को हम ऐड करने जा रहे हैं हमारे content टाइप में। हम लोगों ने टेक्सोनॉमी फील्ड बना ली थी, टेक्सोनॉमी को हम लोगों ने फील्ड को content टाइप से ऐड कर दिया था टेक्सोनॉमी को, और उसके बाद में हम लोगों ने content भी अपडेट करके content भी अपडेट कर दिए थे। अब इसी में एक नया पार्ट आता है मीडिया। तो ये ड्रूपल 9 में ये एक चेंजेस है मीडिया, है ना। मीडिया को इन्होंने एक एंटिटी बना दिया है, राइट। अब मीडिया एंटिटी बनाने से क्या फायदा हुआ वो हम देखते हैं। सबसे पहले तो हमको मीडिया मॉड्यूल इनेबल करना होगा, तो आप एक्सटेंड में जाएंगे तो आपको मीडिया मॉड्यूल मिल जाएगा, ठीक है। तो आप मीडिया मॉड्यूल इनेबल करोगे तो यहाँ पे स्ट्रक्चर में आप जाओगे तो यहाँ पे मीडिया करके एक ऑप्शन मिलेगा, मीडिया टाइप्स, ठीक है, मीडिया टाइप्स। अभी मीडिया टाइप्स में क्या है, ऑडियो हो सकता है, डॉक्यूमेंट हो सकते हैं, इमेज हो सकती है, या remote video. remote video मतलब यूट्यूब पे कोई वीडियो है वो हो सकता है, या फिर वीडियो फाइल हो सकती है। नॉर्मली ये ड्रूपल ने अपनी तरफ से ये मीडिया टाइप हमको बना के दिए हुए। अब चूंकि मीडिया को एक एंटिटी बना दिया है, तो एंटिटी बनाने का फायदा क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे एंटिटी बनाने का फायदा ये होगा कि आप एड न्यू मीडिया टाइप कर सकते हो और यहाँ पे मैनेज फील्ड में जाके इस मीडिया टाइप के लिए फील्ड भी डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। और मीडिया चूंकि एक एंटिटी है तो हमारे जो content टाइप है उन content टाइप में हम लोग क्या कर सकते हैं, मीडिया को एज ए फील्ड भी लेके आ सकते हैं। तो जो स्ट्रक्चर content टाइप का हमने डिसाइड किया था अपन उस पे चलते हैं, ठीक है। तो ये है हमारे पास स्ट्रक्चर content टाइप का। इसमें हम लोग, ये है हमारे आर्टिकल content टाइप, ठीक है। तो टाइटल, बॉडी दोनों फील्ड हम लोगों ने बना ली थी। फिर हम लोगों ने टेक्सोनॉमी टर्म भी बना लिया था। टेक्सोनॉमी टर्म क्या हो गया था, टाइप हो गया था, जिसका टर्म हो गया था न्यूज और प्रेस रिलीज। उसके बाद हमने कीवर्ड के लिए भी एक टेक्सोनॉमी टर्म बनाया था, और फिर इमेज, फीचर वीडियो और फाइल डाउनलोड। तो इसमें फीचर वीडियो और फाइल डाउनलोड जो फील्ड है which is related to the media, ये एक मीडिया टाइप है, करेक्ट। तो इसके लिए हम लोग मीडिया फाइल, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इसके लिए हम हमारे content टाइप में जाके और content टाइप में जाके हम लोग मीडिया मीडिया टाइप का फाइल बनाते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, दो फील्ड ऐड कर लेते हैं, फीचर्ड वीडियो और फाइल डाउनलोड, है ना। लेकिन इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मॉड्यूल इनेबल करना पड़ेगा। तो आप एक्सटेंड में जाके पहले ये यहाँ पे जाके आप मीडिया मॉड्यूल को इनेबल कर लें। तो ये मीडिया मॉड्यूल को मैंने यहाँ पे इनेबल कर लिया, ठीक है। ये मीडिया मॉड्यूल मेरा इनेबल हो गया और यहाँ पे मीडिया मॉड्यूल इनेबल होने के बाद ये कॉन्फ़िगर में जाके मैंने मीडिया कॉन्फ़िगर में जाऊंगा तो ये एडमिन स्ट्रक्चर फिर उसके बाद जब मॉड्यूल इनेबल हो जाएगा फिर आप स्ट्रक्चर में जाएंगे और मीडिया टाइप में जाएंगे तो ये मीडिया टाइप ड्रूपल डिफॉल्ट अपनी तरफ से हमको देता है, ठीक है। अब हम लोग स्ट्रक्चर में जाते हैं, स्ट्रक्चर में हम लोग content टाइप में जाते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चर में जाते हैं, content टाइप में जाते हैं और पहले हम लोग फील्ड ऐड करते हैं। आर्टिकल content टाइप के लिए हम लोग फीचर वीडियो और फाइल डाउनलोड दो फील्ड को हम लोग ऐड कर देते हैं। तो मैं गया content टाइप में, content टाइप में मैं जाऊंगा मैनेज फील्ड में, मैनेज फील्ड में आर्टिकल के मैनेज फील्ड में मैं जाऊंगा और आर्टिकल के मैनेज फील्ड में दो मीडिया टाइप में ऐड कर देता हूं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे गया, यहाँ पे जाने के बाद मैं दो फील्ड ऐड कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं ऐड फील्ड पे क्लिक किया, मैंने ऐड फील्ड पे क्लिक किया और ऐड फील्ड पे मैं सेलेक्ट करूंगा मीडिया टाइप फील्ड। तो यहाँ पे select a field type option आया, सेलेक्ट ए फील्ड टाइप में मैं जाऊंगा रेफरेंस में और रेफरेंस में मैं मीडिया सेलेक्ट कर लूंगा। मीडिया सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फीचर वीडियो, ठीक है, फीचर्ड वीडियो, और फिर सेव एंड कंटिन्यू पे मैं क्लिक करूंगा। ये मैंने फील्ड का टाइप मीडिया ले लिया, फीचर वीडियो ले लिया, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक किया, ठीक है। अब ये जो मीडिया टाइप है हमारे पास, इसमें से हमको सेलेक्ट करना पड़ेगा कौन सा मीडिया टाइप हमको रखना है, क्योंकि हमारे मीडिया टाइप में क्या हो सकता है, ऑडियो हो सकता है, डॉक्यूमेंट हो सकता है, इमेज हो सकती है, या फिर कोई थर्ड पार्टी वीडियो फाइल हो सकती है जो यूट्यूब पे या कोई वीडियो क्लाउड पे स्टोर हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, एड ए फील्ड को क्लिक किया। अभी फील्ड कॉन्फ़िग हो रही है हमारी।
अब मैंने क्या किया, यहाँ पे मीडिया और यहाँ पे सेव सेटिंग पे क्लिक कर दिया। ठीक है, अभी हम लोगों ने सेव सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है रिमोट वीडियो का, तो हम लोग यहाँ रिमोट वीडियो सेलेक्ट करते हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पे रिमोट वीडियो सेलेक्ट करके और इसको सेव सेटिंग कर दिया। तो ये मीडिया टाइप हमारा जो है वो ऐड हो गया यहाँ पे। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि फीचर वीडियो हमारा ऐड हो गया फील्ड। ठीक है, अब हमारा जो content टाइप का स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग हमको फाइल डाउनलोड का फील्ड और ऐड करना है। तो मैं जाता हूँ ऐड फील्ड पे क्लिक करता हूँ और मीडिया टाइप सेलेक्ट करता हूँ और मीडिया टाइप के बाद में मैं यहाँ पे फाइल को सेलेक्ट करता हूँ। तो मैंने ऐड फील्ड पे क्लिक किया। ऐड फील्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं गया, यहाँ पे जाने के बाद में मैंने यहाँ पे मीडिया, तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया मीडिया को। मीडिया को सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ पे लिखा फाइल्स। फाइल्स ऑप्शन लिखने के बाद में सेव एंड कंटिन्यू पे मैंने क्लिक किया। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद मेरे को ये पांच जो ऑप्शन है इस ऑप्शन में से मेरे को डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये पांच ऑप्शन में से मैं डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करूंगा। तो मैंने यहाँ पे फील्ड सेलेक्ट की और यहाँ पे मैं डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट फील्ड लेता हूँ क्योंकि मैंने मुझे फाइल्स रखना है। फाइल्स रखना है तो मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट लेता हूँ। डॉक्यूमेंट लेने के बाद में मेरे को यहाँ पे सेव सेटिंग पे क्लिक करना होगा। अभी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड क्या हो सकता है, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड यहाँ पे जो फाइल सेटिंग होती है तो उसमें पीडीएफ हो सकता है, पीपीटी हो सकता है, डॉक्यूमेंट फाइल हो सकती है। तो ये मैंने डॉक्यूमेंट लेके सेलेक्ट कर दिया। इस तरीके से हमारे पास दो फील्ड बन गई है आर्टिकल content टाइप की, है ना। आर्टिकल content टाइप के बाद हम चलेंगे लोकेशन content टाइप के ऊपर। लोकेशन content टाइप के बाद हम लोग चलेंगे लोकेशन content टाइप और बिजनेस डायरेक्टरी content टाइप। ठीक है, तो जिस तरीके से हम लोगों ने मीडिया फील्ड कॉन्फ़िग की आर्टिकल content टाइप के लिए, उसी तरीके से हमको मीडिया फील्ड कॉन्फ़िग करनी है बिजनेस डायरेक्टरी content टाइप के लिए। तो मैंने क्या किया, बिजनेस डायरेक्टरी content टाइप के मैनेज फील्ड में गया। यहाँ पे मैं मैनेज फील्ड में गया तो मैंने यहाँ पे आ, ये फील्ड है पूरी, फिर मैंने एड फील्ड पे क्लिक किया। अब एड फील्ड में मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा मीडिया, तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया मीडिया और मीडिया में यहाँ पे मैंने लिखा फीचर वीडियो, है ना, फीचर्ड वीडियो, और यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक किया क्योंकि हम लोगों को यहाँ पे जो बिजनेस डायरेक्टरी हमारा content टाइप है उस पे भी सेम दो फील्ड चाहिए, वीडियो, फीचर्ड वीडियो का फील्ड चाहिए और फाइल डाउनलोड का फील्ड चाहिए। तो मैंने यहाँ पे फील्ड क्रिएट किया, उसके बाद मैं यहाँ पे फील्ड को कॉन्फ़िग करूंगा एज ए वीडियो, उसके बाद में मैं डॉक्यूमेंट के लिए फील्ड अपलोड करूंगा। ठीक है, तो अब का फील्ड ऐड हो गया है। अब यहाँ पे मैं वीडियो सेलेक्ट करता हूँ और वीडियो सेलेक्ट करने के बाद में आ, नहीं, मुझे remote video सेलेक्ट करना था, तो मैं यहाँ पे remote video सेलेक्ट करता हूँ। मैंने रि, remote video सेलेक्ट किया और remote video सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम लोग वीडियो को हटा देते हैं और इसको सेव कर देते हैं फील्ड को। तो इस तरीके से हमारा business business directory content type के लिए भी वीडियो फील्ड ऐड हो गई। ठीक है, अब हम लोगों को एक और नया फील्ड ऐड करना है, वो कि डॉक्यूमेंट के लिए होगा। तो मैं वापस से ऐड फील्ड पे क्लिक करता हूँ। ऐड फील्ड पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे एज ए डॉक्यूमेंट के लिए मीडिया फाइल क्रिएट करूंगा। तो ये मेरा एड फील्ड का इंटरफेस ओपन हो गया। यहाँ पे मैं एड फील्ड में जाके मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ मीडिया। तो मैंने यहाँ मीडिया सेलेक्ट किया और यहाँ पर मैं लिखता हूँ फाइल्स, राइट। तो मैंने यहाँ पे फाइल्स को सेलेक्ट किया और सेव और कंटिन्यू पे क्लिक किया। ठीक है, तो अब इस फाइल में हम लोग यहाँ पे डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेते हैं, है ना। तो हमारा बिजनेस डायरेक्टरी content टाइप के लिए भी डॉक्यूमेंट और फीचर वीडियो दोनों फील्ड कॉन्फ़िग हो गई। अब हमको क्या करना है, अब हमको हमारा अगला content टाइप है जो कि है लोकेशन। तो लोकेशन के लिए भी हमको सेम फील्ड चाहिएगी, है ना। लोकेशन के लिए भी हमको सेम फील्ड चाहिए, तो मैं लोकेशन के लिए भी सेम फील्ड कॉन्फ़िग कर लेता हूँ। तो हम लोग क्या करते हैं, content टाइप में जाते हैं, ये content टाइप है, यहाँ पे लोकेशन है, इसके मैनेज फील्ड में जाते हैं और मैनेज फील्ड में जाके हम लोग एड फील्ड में जाते हैं। ठीक है, ये हमारी बिजनेस डायरेक्टरी के लिए सारी फील्ड जो है वो कॉन्फ़िग हो गई। अब हम लोग यहाँ पे मैनेज फील्ड ओपन किया हम लोगों ने लोकेशन content टाइप का। अब इस लोकेशन content टाइप में हम लोगों को ये दो फील्ड कॉन्फ़िग करनी है, तो ये दो फील्ड हम लोग लोकेशन content टाइप का कॉन्फ़िग करके फिर हम लोग जाएंगे इवेंट content टाइप में। यहाँ पे मैंने ऐड फील्ड किया, ठीक है, ऐड फील्ड किया मैंने। ऐड फील्ड में मैं जाऊंगा और ऐड फील्ड में मैं जाके मीडिया और फाइल डाउनलोड के लिए अलग से फील्ड ऐड करूंगा। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग मीडिया में जाएंगे, तो ये हो गया मीडिया, मीडिया मैंने सेलेक्ट किया, मीडिया में जाके मैं यहाँ पे फीचर वीडियो सेलेक्ट करूंगा और सेव और कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। ठीक है, अभी यहाँ पे मेरे को ये फील्ड मैंने बना दी है लोकेशन content टाइप के अंदर। इसके अंदर मुझे remote video सेलेक्ट करना है। remote video सेलेक्ट करने के बाद मुझे इसको सेव करना है, तो मैंने यहाँ remote video सेलेक्ट किया और remote video सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं सेव सेटिंग पे क्लिक कर दूंगा। ठीक है, ठीक है, अब यहाँ पे फीचर वीडियो हमने जैसा ऐड किया है उसी तरीके से हम लोगों को फाइल डाउनलोड के लिए भी ऑप्शन चाहिए। तो मैं यहाँ जाऊंगा, यहाँ जाके मैं यहाँ पे मीडिया को यहाँ जाके मैं मीडिया ऐड करूंगा। मीडिया ऐड करने के बाद यहाँ पर मैं फाइल्स ऐड करूंगा। फाइल्स ऐड करने के बाद मैं सेव और कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। तो ये फिर हमारा जो लोकेशन content टाइप है उसके लिए भी ऐड हो जाएगी फील्ड। फिर हमको इवेंट content टाइप के लिए भी ये दोनों फील्ड ऐड करनी होगी। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ लोकेशन, क्योंकि ये लोकेशन content टाइप के लिए है तो मैंने यहाँ लोकेशन कर दिया, क्योंकि ये फील्ड नेम पहले से है इसलिए ये डुप्लीकेट नाम नहीं लेता है। यहाँ पे यूनिक नेम चाहिए तो मैंने यहाँ पे फाइल्स लोकेशन कर दिया। ठीक है, अब हमारे पास एक content टाइप बचा है इवेंट्स। तो इवेंट के लिए भी हम लोग चलते हैं। हम लोग content टाइप में गए, content टाइप में जाने के बाद हम लोगों को जाना पड़ेगा इवेंट content टाइप के मैनेज फील्ड में। इवेंट content टाइप के मैनेज फील्ड में जाने के बाद हमको जाना पड़ेगा एड फील्ड में। ठीक है, तो अभी यहाँ पे आ, मैं एड फील्ड पे क्लिक कर लेता हूँ। एड फील्ड पे मैंने क्लिक किया क्योंकि मुझे यहाँ पे ये दोनों फील्ड ऐड करनी है, वीडियो और फाइल डाउनलोड। तो मैंने एड फील्ड पे क्लिक किया। ठीक है, अब एड फील्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम लोग डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि ये हमारा लोकेशन content टाइप का फील्ड है तो ये फील्ड कॉन्फ़िग हो चुका है, लेकिन हमको यहाँ पे डॉक्यूमेंट चाहिए तो मैंने डॉक्यूमेंट फील्ड को यहाँ पे सेलेक्ट करके सेव सेटिंग पे क्लिक कर दिया। अभी ये फील्ड सेव हो रही है, तब तक हम यहाँ पे वीडियो फीचर वीडियो के लिए अपलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं मीडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। मीडिया सेलेक्ट में यहाँ पे मैं फीचर वीडियो क्लिक कर देता हूँ और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर इवेंट content टाइप के लिए भी हमारा फीचर वीडियो फील्ड बन गया है। अब हम लोग एक और फील्ड ऐड करेंगे जो कि डॉक्यूमेंट के लिए होगा। तो मैं यहाँ पे ऐड फील्ड पे क्लिक कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे ऐड फील्ड पे क्लिक कर दिया है। यहाँ पे मेरे को रिमोट वीडियो सेलेक्ट करना है मीडिया फील्ड में, तो मैंने यहाँ पे remote video सेलेक्ट कर दिया। एड ए फील्ड, ये इवेंट के लिए हम लोग कर रहे हैं क्योंकि इवेंट के लिए भी हमको दो फील्ड चाहिए, एक फाइल डाउनलोड और एक फाइल वीडियो। तो वीडियो फील्ड हमारा कॉन्फ़िग हो चुका है, फाइल डाउनलोड का फील्ड हम कॉन्फ़िग कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे जाऊंगा मीडिया, मीडिया कहाँ पर है, यहाँ पे रेफरेंस फील्ड के अंदर आएगा मीडिया।
Select a field type, select a field type में यहाँ पे मीडिया सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पे मैं फाइल्स लिख देता हूँ, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ और ये पुराना जो फाइल है हमारा remote video ये कॉन्फ़िग हो चुका है। अभी यहाँ पे हम लोगों को content टाइप इवेंट है, content टाइप इवेंट में फीचर वीडियो हो गया है और फीचर वीडियो होने के बाद एक फील्ड और हमारा जो था इसमें वो है हमारा फाइल। तो यहाँ पे ओके, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इवेंट, क्योंकि यूनिक नेम चाहिए तो मैंने यूनिक नेम दे दिया। तो ये हमारी छह फील्ड कॉन्फ़िग हो गई है, हमारे तीन content, हमारे चार content टाइप के लिए आठ फील्ड हम लोगों ने कॉन्फ़िग कर दी है। तो ये हमारा डॉक्यूमेंट भी हो गया। अब हम लोगों को क्या करना है, content को अपडेट करना है, क्योंकि ये फील्ड हमने अभी बनाई है लेकिन हमने content इससे पहले जनरेट कर दिए थे, तो हम लोगों को सारे content को क्या करना है, अपडेट करना पड़ेगा। तो हम लोग चलते हैं content अपडेट की ओर।